तो हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फोर की। State whether the following are true और फॉल्स, जस्टिफाई your answer. तो क्वेश्चन वन है sine A plus B equal to sine A plus sine B. तो अब क्या करो, पुट एक क्वेश्चन वन है, हमको वेरीफाई करना है sine A plus B equal to होगा sine A plus sine B के या नहीं, ये हमको बताना है कि ये स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स है। तो इसके लिए आप क्या करोगे, पुट कर लो angle, put A equal to thirty and B equal to sixty, right. अब देखो आप पाओगे क्या, साइन, इसको लिख लो आप left hand side, left hand side है साइन ए प्लस बी, तो ए के जगह पर लिख दो भाई थर्टी और बी की जगह पर सिक्सटी, तो पाओगे आप साइन नाइन्टी, साइन नाइन्टी की वैल्यू होती है वन। अब, अब ले लो right hand side, right hand side क्या है, sine A plus sine B, sine A की वैल्यू कितनी है थर्टी, साइन बी की वैल्यू है sixty, sine thirty one by two, sine sixty root three by two, इसकी वैल्यू होगी one plus root three by two. अब इधर देखो क्लियरली आपको पता चल रहा है कि left hand side not equal to right hand side. अब ए और बी की कोई भी वैल्यू ले सकते हो, आप पाओगे left hand side right hand side के इक्वल नहीं होगा। It means ये स्टेटमेंट क्या होगा, फॉल्स होगा। इसको नोट कीजिए, हम बात करेंगे पार्ट टू की। तो क्वेश्चन टू है the value of sine theta increases as theta increases. तो अब ये पूछ रहा है जो क्वेश्चन में, अगर आप थीटा को इंक्रीज करते हो, it means अगर आप एंगल को इंक्रीज करते हो तो क्या साइन थीटा की वैल्यू भी इंक्रीज होगी, यही हमको बताना है। देखो हम पढ़ चुके हैं, अब देखो sine zero degree, sine zero degree की वैल्यू होगी जीरो। अब देखो जीरो के बाद आप लिख लो, देखो अभी हमने थीटा क्या लिया है जीरो, जब आप थीटा जीरो लिए हो तो साइन जीरो की वैल्यू आ गई जीरो। अभी आपने थीटा क्या लिया थर्टी डिग्री, तो साइन थर्टी की वैल्यू होगी वन बाई टू। देखो थीटा आपने लिया फोर्टी फाइव डिग्री, तो आप पाओगे साइन फोर्टी फाइव की वैल्यू होगी वन बाई रूट टू। अब इधर देखिए, अगर आप थीटा की वैल्यू लेते हो सिक्सटी डिग्री, then आप पाओगे sine sixty equal to root three by two. अगर आप रखोगे theta equal to ninety degree तो आप पाओगे साइन नाइन्टी इक्वल टू वन। आप देख रहे हो जैसे जैसे हम थीटा की वैल्यू को क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, साइन थीटा की वैल्यू भी क्या हो रही है, बढ़ रही है। देखो जीरो से कहाँ तक हम पहुँच गए, वन, जीरो से हमारी वैल्यू इंक्रीज करके चली गई वन। तो स्टेटमेंट क्या है, ये ट्रू है। देखो the value of sine theta increases as theta increases, ये स्टेटमेंट है आपका ट्रू। आप देख भी रहे हो जैसे जैसे हम थीटा को इंक्रीज कर रहे हैं साइन की वैल्यू भी क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है। इसको नोट कीजिए। तो गाइस जो पार्ट थर्ड है, the value of cos theta increases as theta increases, same question है। अब देखो इसमें भी बोल रहा अगर थीटा बढ़ाते हो तो कॉस थीटा की वैल्यू भी बढ़नी चाहिए, एक क्वेश्चन हमारा कह रहा है। अब ले लो आप थीटा इक्वल टू ले लो जीरो डिग्री, तो कॉस जीरो की डी, डी, जीरो डिग्री की वैल्यू होती है वन। इसको हमने पढ़ लिया अपने प्रीवियस लेक्चर में। अगर थीटा इक्वल टू थर्टी degree है तो आप पाओगे कॉस थर्टी इक्वल टू क्या होगा, रूट थ्री बाई टू होगा। अब देखो अगर थीटा इक्वल टू आप रख देते हो फोर्टी फाइव तो आपको मिलेगा कॉस फोर्टी फाइव, इसकी वैल्यू होगी वन बाई रूट टू होगी। अगर आप पाओ थीटा की वैल्यू सिक्सटी डिग्री रखोगे तो पाओगे आप cos sixty equal to one by two. अगर थीटा की वैल्यू आप नाइन्टी डिग्री रखते हो तो आप पाओगे cos ninety equal to zero. अब इधर देखिए जैसे जैसे हम जीरा, अ, थीटा की वैल्यू क्या कर रहे हैं, बढ़ाते जा रहे हैं जीरो से नाइन्टी डिग्री, वैसे वैसे कॉस थीटा की वैल्यू भी क्या हो रही है, देखो वन से घटते घटते कहाँ गई, जीरो। तो इधर देखो इधर वैल्यू क्या हो रही है, डिक्रीज कर रही है, ये तो डिक्रीज कर रहा है। इधर हम थीटा को क्या कर रहे हैं भाई, थीटा हमारी इधर इंक्रीज कर रही है। तो थीटा को अगर आप इंक्रीज कर रहे हो तो कॉस थीटा की वैल्यू क्या हो रही है, ये इंक्रीज नहीं कर रही है, क्या कर रही है भाई, डिक्रीज कर रही है। तो स्टेटमेंट थर्ड क्या होगा, ये तो स्टेटमेंट थर्ड होगा फॉल्स। इसको नोट कीजिए। तो गाइज क्वेश्चन फोर है sine theta equal to cos theta for all values of theta. तो ये बताना हमको स्टेटमेंट ट्रू है या फॉल्स। तो देखो आप क्या करो, अभी आप देख लियो, देखो साइन जीरो, साइन जीरो की वैल्यू होगी जीरो। आप ले लो साइन थर्टी, साइन थर्टी की value one by two, sine sixty की वैल्यू होती है, अ, फोर्टी फाइव ले लो, साइन फोर्टी फाइव की value one by root two, sine sixty लोगे तो पाओगे root three by two, sine ninety अगर लेते हो तो पाओगे वन। इधर देखो कॉस जीरो लोगे तो पाओगे वन, कॉस थर्टी लोगे तो पाओगे root three by two, cos forty five लोगे तो पाओगे one by root two, cos sixty लोगे तो पाओगे one by two, cos ninety लोगे तो पाओगे आप जीरो। अब इधर देखो, आप क्लियरली आप देख सकते हो कि देखो ये, ये जो हमारा फोर्टी फाइव डिग्री है, इसी एंगल पे theta equal to forty five, theta equal to forty five पर ही साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू क्या हो रही है, सेम हो रही है। It means अगर आप कोई राइट एंगल ट्रायंगल आप ड्रॉ करते हो, अगर ये एंगल नाइन्टी डिग्री है तो अगर ये भी फोर्टी फाइव हो और ये भी फोर्टी फाइव हो, उसी केस में कॉस थीटा इक्वल टू क्या होगा, साइन थीटा होगा। तो only, only Theta equal to forty five के लिए ही ये, ये रिलेशन क्या है, वैलिड है, अदरवाइज ये क्या होंगे, ये स्टेटमेंट क्या होगा, फॉल्स होगा। तो ये होगा आपका स्टेटमेंट फॉल्स। क्यों? क्योंकि थीटा इक्वल टू 45 डिग्री पर ही साइन थीटा और कॉस थीटा क्या होंगे, इक्वल होंगे। इसको नोट कर लो। तो गाइज क्वेश्चन 5 है, cot A is not defined for equal to 0 degree. आओ इसको देखते हैं। आपको मालूम है कॉट ए इक्वल टू आप लिखोगे cos A upon sine A, ये लिखोगे cot equal to cos A upon sine A. ये आपको मालूम है जो टेन ए इक्वल टू होता है sine A upon cos A होता है। तो देखो टेन ए होता है आपका कॉट ए का क्या है, रेसिप्रोकल है। तो आप लिख सकते हो cot A equal to one by tan A लिख सकते हो। तो वन अपान क्या होगा भाई, sine A upon cos A equal to हो जाएगा cos A upon sine A, यही होगा। तो हमने क्या लिखा, cot equal to cos A upon sine A. इधर देखिए आप, ए की वैल्यू दी है जीरो डिग्री, ए की वैल्यू जीरो डिग्री, तो कॉट जीरो डिग्री देखो क्या होगा, cos zero degree upon sine zero degree. देखो कॉस जीरो की वैल्यू होती है वन, साइन जीरो की वैल्यू होगी जीरो। तो देखो ये क्या होंगे, ये साइन जीरो होगा नॉट डिफाइंड। अब डिवाइड करोगे तो आपको क्या मिलेगा, इनफाइनाइट मिलेगा। इसको हम क्या बोलते हैं, नॉट डिफाइंड। तो जो कॉट ए है ये ए इक्वल टू जीरो के लिए डिफाइंड नहीं है। तो स्टेटमेंट क्या होगा ये, दिस स्टेटमेंट इज ट्रू। तो आज की क्लास में इतना ही। नेक्स्ट क्लास में मैं एक्सरसाइज 8.3 की बात करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।